तो आज हम लोग इस वीडियो के अंदर Lazy loading को समझने वाले हैं, जिसके अंदर हम अलग-अलग तरह के मॉड्यूल को एक्सप्लोर करेंगे, जैसे कि core module, share module, admin और यूज़र दो अलग-अलग मॉड्यूल होंगे। तो अगर एडमिन है तो एडमिन पे जा पाएगा, यूज़र है तो यूज़र पे जा पाएगा। इस तरह के कुछ फंक्शनलिटी आज हम Lazy loading के साथ यहाँ पर बनाने वाले हैं। देखिए, अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करो, बहुत मेहनत लगती है यार ऐसी वीडियो बनाने में। तो चलो शुरू करते हैं अब हम लोग वीडियो के साथ। तो यहाँ पर अब हम लोग शुरू करते हैं अपने कोड के साथ। तो देखो अभी फ़िलहाल तो यहाँ पर मेरा एक ऐप नाम का फोल्डर है और उसके अंदर ही बस ये जो नॉर्मल बाय डिफ़ॉल्ट फोल्डर्स आते हैं यही हैं, जहाँ पर ऐप कंपोनेंट के अंदर मैंने अपना राउटर आउटलेट लगा रखा है। तो देखो जिस तरीके से ये हमारा एक ऑलरेडी प्री बिल्ट मॉड्यूल है जिसको हम root module बोलते हैं, इसी तरीके से हम अपने और मॉड्यूल्स बनाएंगे अलग-अलग, ठीक है। तो यहाँ पर पहले तो एक चीज़ समझो, एक डायरेक्टरी हम लोग बनाएंगे अपने root module के अंदर ही कंपोनेंट्स नाम की, जिसके अंदर हमारे सारे डंप कंपोनेंट्स रहेंगे, और जो मास्टर स्क्रीन्स रहती हैं उसके लिए हम फोल्डर बनाएंगे कंटेनर्स। I hope आप लोगों को पता हो कंटेनर कंपोनेंट का डिफरेंस, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। फॉर एन एग्जांपल अगर मैं यूट्यूब की बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ पर स्क्रीन पे आपको ये देखो यहाँ पर टॉप पर एक हेडर दिख रहा है, लेफ़्ट साइड एक पैनल दिख रहा है, यहाँ पर एक ये जहाँ पर सारे के सारे कैटेगरीज आ रही हैं ये दिख रहा है, ठीक है, नीचे वीडियो का सेक्शन दिख रहा है। तो ये सब छोटे-छोटे कंपोनेंट्स हैं जिससे मिलके पूरा कंटेनर बना है, पेज बना है। तो जिस पेज के अंदर, जिस कंपोनेंट के अंदर आपने सारे कंपोनेंट यूज़ करे होंगे उसको हम क्या बोलेंगे, कंटेनर, ठीक है। तो एक कंटेनर हो गया, कंपोनेंट हो गया, एंड ये हमारा एक मेन root module तैयार हो गया। उसके बाद हम यहाँ एक और डायरेक्टरी बनाएंगे मॉड्यूल्स नाम की, जिसके अंदर हम अपने अलग-अलग मॉड्यूल बनाएंगे। तो बेसिकली Lazy loading का क्या मतलब है, Lazy loading में ये होता है, फॉर एन एग्जांपल मान लो हमारी जो वेबसाइट है उसमें दो पाथ हैं, एक है स्लैश यूज़र वाला पाथ और एक है स्लैश एडमिन वाला पाथ। मतलब कि जो एडमिन है वो अलग है और जो यूज़र है वो अलग है, राइट। जो यूज़र है वो एडमिन वाले पाथ को एक्सेस नहीं कर सकता, जो एडमिन है वो यूज़र वाले पाथ को नहीं। तो यहाँ पर जो भी बंदा यूज़र होगा वो कभी भी एडमिन वाले पाथ को एक्सेस करने ही नहीं वाला। तो उसके लिए क्या कोई सेंस बनता है कि जो कोड है एडमिन वाला वो लोड करा जाए, और जो एडमिन है वो कभी यूज़र वाले पाथ को एक्सेस नहीं कर सकता। तो उस जब एडमिन लॉगिन कर रहा है तो यूज़र वाली जो भी फंक्शनैलिटी है वो तो यूज़ होनी नहीं है, तो वो कोड लोड क्यों करें हम। तो इसलिए हम Lazy loading का यूज़ करते हैं। तो मॉड्यूल्स के अंदर यहाँ पर बेसिकली दो फिक्स मॉड्यूल है जो हमें हर बार बनाने हैं। एक है हमारा कोर मॉड्यूल, और कोर मॉड्यूल के बाद दूसरा है हमारा शेयर मॉड्यूल, और फिर इसके बाद जो हमारे अलग-अलग मॉड्यूल्स हैं जो हमें लेज़ी लोड करना है वो बनाने हैं। जैसे मान लो एक यूज़र का अलग मॉड्यूल होगा, देन यहाँ पर एक फोल्डर आ जाता है हमारा एडमिन का, जिसके अंदर एडमिन से रिलेटेड फंक्शनैलिटी रहेगी। तो ये बेसिक हमने चार मॉड्यूल बना लिए। अब इनका एक एक करके मतलब समझते हैं। तो यूज़र से रिलेटेड जितने भी कंपोनेंट होंगे, कंटेनर होंगे, उसकी राउटिंग होगी, जैसे slash user slash home, slash user slash something else, ऐसे चार पाँच दस जितने भी राउट यूज़र से रिलेटेड होंगे उसके कंपोनेंट, कंटेनर, जो कुछ भी यूज़र से रिलेटेड है वो सब यहाँ आएगा। अगर आप रिड्यूसर का यूज़ कर रहे हो एन जी आर एक्स का, तो जितने भी एक्शंस होंगे, रिड्यूसर्स होंगे यूज़र के, वो सारी चीज़ें हमारी इस यूज़र वाले मॉड्यूल में आएंगी। ये अपने आप में एक पूरा मॉड्यूल हो गया, जैसे हमारा root module होता है। सिमिलरली एक हमारा को एडमिन मॉड्यूल हो गया, जो भी एडमिन से रिलेटेड चीज़ें हैं वो इसमें आ गई। तो ऐसे हमारे बहुत सारे मॉड्यूल हो सकते हैं, जैसे यूज़र एडमिन हो सकता है, और भी चीज़ें आपने लेज़ी लोड करा रखी हो इन दो के अलावा, ठीक है। फिलहाल हम यूज़र एडमिन का एग्जांपल लेके चल रहे हैं। और दो हमारे मॉड्यूल हैं जो हर बार बनने ही हैं, कोर एंड शेयर। तो कोर का क्या मतलब है, जो भी कोर फंक्शनैलिटीज़ है, जैसे अगर आप बात करते हो गार्ड की, ठीक है, आप बात करते हो सर्विसेज की जितनी भी होती हैं, जिसमें हमारा लेट से एक अलर्ट सर्विस आप यूज़ कर रहे हो, एपीआई सर्विस यूज़ कर रहे हो, तो वो सारी चीज़ें हो गई। सारा कुछ आपका कोर के अंदर आएगा, ये आपकी कोर फंक्शनैलिटी हो गई पूरी एप्लीकेशन की, ये किसी स्पेसिफिक मॉड्यूल से डिपेंडेंट नहीं है, ठीक है। तो वो सारा कुछ कहाँ आएगा, कोर मॉड्यूल के अंदर। देन जो आपका शेयर मॉड्यूल है, इसके अंदर क्या आएगा, इसके अंदर सिर्फ वो चीज़ें आएंगी जो आपका बाकी मॉड्यूल के बीच में शेयर हो रही होगी। फॉर एन एग्जांपल मान लो एक हेडर है और उसी तरीके का आपका जो हेडर का लेआउट है वो आप यूज़र में यूज़ कर रहे हो और वही सेम आप एडमिन में कर रहे हो, तो वो कहाँ जाएगा, शेयर में। और शेयर मॉड्यूल को आप इंपोर्ट करोगे यूज़र मॉड्यूल में एंड एडमिन मॉड्यूल में, ताकि आप उसके कंपोनेंट्स को यूज़ कर सको, ठीक है। ये तो थी बेसिक टर्म्स कुछ जो मैंने आपको बताई और उनका मतलब। अब हम लोग यहाँ पे चीज़ों को बनाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करेंगे अपने कोर मॉड्यूल से। तो जैसे कि आपको पता है कोई भी मॉड्यूल होता है, जैसे हमारा ऐप है, ऐप के अंदर ये हमारा मेन ऐप मॉड्यूल है, तो उसके अंदर दो फाइल इंपॉर्टेंट है, ऐप मॉड्यूल की फ़ाइल और ऐप राउटिंग की, राइट। तो कोर मॉड्यूल में कोई राउटिंग तो होती नहीं है, लेकिन कोर के अंदर भी मॉड्यूल वाली फ़ाइल ज़रूर होगी, core dot module dot T S. तो इसके अंदर हम at the rate N G module का यूज़ करके एक अपना खुद का मॉड्यूल बना रहे हैं, ठीक है, जिसके अंदर हमारी सारी की सारी चीज़ें होंगी। जैसे कि अगर आप कुछ भी प्रोवाइड डिक्लेयर कर रहे हो वो हो गया, आपके प्रोवाइडर्स हो गए, फिर लेट से आप इंपोर्ट भी करोगे कोई चीज़, इंपोर्ट्स हो गए, एंड आपके एक्सपोर्ट हो गए, क्या चीज़ आप इस मॉड्यूल के बाहर एक्सपोर्ट कर रहे हो, ये सारी की सारी चीज़ें कहाँ जाएंगी हमारी कोर मॉड्यूल के अंदर, एक्सपोर्ट क्लास कोर मॉड्यूल। तो ये हमारा कोर मॉड्यूल तैयार हो गया। For an example let say हमने एक अलग से मटेरियल मॉड्यूल बना रखा है जिसके अंदर हम मटेरियल की सारी चीज़ें यूज़ करने वाले हैं। तो मटेरियल मॉड्यूल के अंदर बेसिकली हमने क्या करा, एक एनजी मॉड्यूल बना के इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट कर दिया सेम चीज़ को, जो भी मटेरियल से रिलेटेड मॉड्यूल्स थे वो सारे के सारे। तो कोर मॉड्यूल के अंदर हम उसको इंपोर्ट करेंगे मटीरियल मॉड्यूल को, और उसी सेम चीज़ को हम यहाँ पर एक्सपोर्ट कर देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर अगर आप बात करोगे N G module at the rate angular slash core से आपको मिलेगा, और मटीरियल मॉड्यूल को हमने यहाँ पे इंपोर्ट स्टेटमेंट डाल दी, ठीक है। तो ये आ गया हमारा कोर मॉड्यूल। अब जो भी हमारी चीज़ें हैं, जैसे मान लो हमारी अलग-अलग तरह की मॉडल्स होंगे जो आप इंटरफेस बनाते हो, वो सारे के सारे कोर के अंदर आएंगे। फिर for an example let say आप अपनी सर्विसेज बनाते हो अलग अलग तरह की, वो सारी की सारी सर्विसेज भी आपकी कोर के अंदर आएंगी। एंड जो आपका ऐप मॉड्यूल था, हमारा मेन वाला मॉड्यूल, आपको यहाँ पे जैसे रिएक्टिव फॉर्म है, फॉर्म मॉड्यूल है, ये सब आप चाहो तो यहाँ ना डाल के कोर मॉड्यूल में डाल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे हम सिंपली क्या करेंगे, जैसे फॉर एन एग्जांपल ये जितनी भी चीज़ें हैं मैं यहाँ से हटा देता हूँ और इन सब की जगह मैं यहाँ पे टॉप पे अपना कोर मॉड्यूल डाल देता हूँ। तो कोर मॉड्यूल को मैं इंपोर्ट कर लूँगा एंड ये जो कोर मॉड्यूल था इसके अंदर मैं यहाँ पे इंपोर्ट स्टेटमेंट में इन चीज़ों को डाल दूँगा एंड जो जो मैंने इंपोर्ट करा है यही सेम मुझे एक्सपोर्ट करना है, राइट। अब क्योंकि इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आप सेम चीज़ें कर रहे हो तो आप यहाँ पे इससे बेटर एक डेटा नाम की फील्ड बना लो और जो कुछ भी आप इंपोर्ट कर रहे हो उसको आप यहाँ डाल दो, ताकि आप यहाँ पे सिंपली डेटा लिख सको और आपको रिपीट ना करना पड़े अपने कोड को। यहाँ पे भी आपने सिंपली डेटा लिख दिया तो जो भी इंपोर्ट होगा वो ऑटोमेटिकली आपका साथ साथ एक्सपोर्ट भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई हमारी और कोर मॉड्यूल को हमने मेंशन कर दिया अपने ऐप मॉड्यूल के अंदर, राइट। इनफैक्ट जो ब्राउज़र मॉड्यूल है ये भी मैं उठा के यहीं डाल देता हूँ। एंड अगर आपको पता हो कि यहाँ पर प्रायोरिटी के हिसाब से भी angular चीज़ों को देखता है, मतलब ये मटेरियल मॉड्यूल फॉर्म सब कुछ आपका नीचे आना चाहिए browser animation and browser module के। ब्राउज़र मॉड्यूल आपका टॉप पे रहना चाहिए, तो उसी हिसाब से यहाँ पे मैंने चीज़ें एडजस्ट कर दी। तो ये हमारा कोर मॉड्यूल तैयार हो गया। एंड कोर मॉड्यूल के बाद हम आ जाते हैं लेट से अपने यूज़र मॉड्यूल पे, ठीक है, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यूज़र मॉड्यूल के अंदर अब हमारी देखो वापस से सारी चीज़ें बनेंगी, जैसे कि कंपोनेंट्स हो गए, तो जितने भी कंपोनेंट्स मुझे बनाने हैं उसके लिए एक डायरेक्टरी हो गई, मेरे कंटेनर्स हो गए, ठीक है। एंड इसके अंदर फिर एक फ़ाइल बनेगी user dot module dot T S नाम की, और एक फ़ाइल बनेगी हमारी राउटिंग की, यूज़र राउटिंग डॉट मॉड्यूल। तो जो मेरा यूज़र मॉड्यूल है, जैसे हमारा ऐप मॉड्यूल होता है, इसी तरीके से मैंने यहाँ पर आपका क्या बना दिया, यूज़र मॉड्यूल। तो यहाँ पर भी मैं यूज़र मॉड्यूल के अंदर एक तो क्लास लूँगा यूज़र मॉड्यूल नाम की, एंड इसके साथ मैं यहाँ पर at the rate N G module को इंपोर्ट करूँगा एंड इसके अंदर मैं सारी चीज़ें यहाँ पर डिक्लेयर करूँगा, यानी कि अब जितने भी कंपोनेंट्स मेरे डिक्लेयर होने वाले हैं वो सारे के सारे मैं अपने कंपोनेंट कहाँ डिक्लेयर करूँगा, अपने यूज़र मॉड्यूल के अंदर। फॉर एन एग्जांपल ये जो यूज़र मॉड्यूल है इसके अंदर मैं एक कंटेनर बनाता हूँ जिसका मैं नाम दूंगा home component. Home dot component मैंने बनाया कहाँ पर, कंटेनर के अंदर। ये मेरा कंपोनेंट आ गया होम, और अब ये यहाँ पर एरर दे रहा है, लेकिन जैसे ही मैं अपने अब ऐप मॉड्यूल के अंदर नहीं, जो मेरा यूज़र मॉड्यूल है इसके अंदर मैं इसको यहाँ पर यूज़ करूँगा।
ये मैंने इंपोर्ट करा। तो अब मेरे होम कंपोनेंट से देखो ये एरर भी चला गया। एंड मैं यहाँ पे सिंपली एक एच वन लगा देता हूँ फ़िलहाल के लिए just hello I am user home component, मैं यूज़र का होम कंपोनेंट हूँ। एंड सिमिलरली लेट से हम लोगों ने ये जिस तरीके से बनाया इसी तरीके से हम इसकी अभी यहाँ पे राउटिंग भी बनाएंगे। एंड यहाँ पर इंपोर्ट रह गया, इंपोर्ट्स आपको जो भी इंपोर्ट करना है इस मॉड्यूल का वो आप यहाँ पे करोगे। तो बेसिकली इसके अंदर आप जितने भी कंपोनेंट्स बना रहे हो, जो कुछ भी बना रहे हो, जब तक स्लैश यूज़र वाला पाथ एक्सेस नहीं होगा तब तक इनमें से कुछ भी आपका कोड जो है एक्सपोज नहीं, नहीं होगा, या फिर I should say load ही नहीं होगा कोड, ठीक है। तो आपकी नेटवर्क टैब के अंदर मैं अभी आपको दिखाऊंगा बाद में जब हम करेंगे, आपका कोई भी कोड लोड नहीं होगा। जब आप यूज़र मॉड्यूल को visit करोगे तब ये पूरा का पूरा मॉड्यूल आपका लोड होगा और तभी इसकी फाइल्स आपकी लोड होंगी, उससे पहले नहीं होंगी। तो यहाँ पर हमने यूज़र की राउटिंग बनानी है। अब export class user routing module मैंने यहाँ पे बना लिया, ठीक है। और ये दोनों फाइल्स हमारी किसके अंदर हैं, यूज़र के अंदर हैं। अब यहाँ पर let say const routes of type routes is equal to एक खाली एरे, एंड यहाँ पर मैं क्या करूँगा, at the rate N G module बनाऊँगा अगेन, जिसके अंदर फिर से क्या रहेगा, एक इंपोर्ट और एक एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट एंड मैं यहाँ से एक्सपोर्ट क्या करूँगा, अपना route module, sorry router module, और इंपोर्ट करूँगा router module dot for route, जिसके अंदर रूट क्या हो जाएगा, मेरे राउट्स, है ना। और यहाँ पे सिंपली मैं अपने राउट्स दे सकता हूँ। तो फॉर एन एग्जांपल मेरा जो पाथ रहेगा राउट का वो क्या रहेगा, होम, जिसके ऊपर मैं शो करूँगा अपना होम कंपोनेंट। तो ये होम वाला जो मेरा पाथ है उसके ऊपर मैं क्या शो कर रहा हूँ, होम कंपोनेंट। तो फ़िलहाल के लिए मैंने अपना एक यूज़र मॉड्यूल पूरा का पूरा कंप्लीट कर लिया, हमने कोर मॉड्यूल के अंदर चीज़ें बना ली। सिमिलरली लेट से मैं एडमिन मॉड्यूल के अंदर कुछ बनाता हूँ। Okay, so let say admin module के अंदर भी मेरा क्या आ जाएगा, एडमिन डॉट मॉड्यूल। तो जिस तरीके से अब ये चीज़ थोड़ी एक बिगिनर के लिए कंफ्यूजिंग हो जाती है, उनको नॉर्मली angular का समझ नहीं आता, यहाँ अलग अलग इतने सारे मॉड्यूल हो गए तो और ज़्यादा कन्फ्यूजन फैल जाता है। <laughs> ये चीज़ थोड़ी सी है। तो जो मेरा एडमिन वाला मॉड्यूल हो गया, अब जैसे यूज़र वाला मॉड्यूल था, मैं यही सेम कोड कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। ये होम कंपोनेंट मैंने यहाँ से हटा दिया फ़िलहाल, और इसका नाम क्या हो जाएगा, एडमिन मॉड्यूल, ठीक है। एंड सिमिलरली हम लोग राउटिंग की फ़ाइल बनाएंगे एडमिन मॉड्यूल के लिए। तो एडमिन के अंदर ही मैं एक और फाइल बनाऊंगा जिसका क्या नाम होगा, admin dot routing, sorry admin hyphen routing dot module.
और जो यूज़र मॉड्यूल था सेम चीज़ मैं यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। ये होम कंपोनेंट का इंपोर्ट हटा देता हूँ फ़िलहाल के लिए बस। और एक हम इसके अंदर कंपोनेंट भी बनाएंगे। अब एडमिन के अंदर भी सेम उसी तरीके से हमारी कंपोनेंट्स होंगे एंड एडमिन के अंदर हमारे उसी तरीके से कंटेनर होंगे, कंटेनर्स। तो जो मेरा एडमिन वाला मॉड्यूल है, अब देखो इसके अंदर इसकी अपनी खुद की राउटिंग है, खुद का मॉड्यूल है, खुद के कंपोनेंट, कंटेनर, सारी चीज़ें। और अगर आप रिडक्स का यूज़ कर रहे होते तो इसके अपने खुद के एक्शन होते, खुद के रिड्यूसर होते। सिमिलरली जो यूज़र मॉड्यूल है इसके अंदर है। और कोर के अंदर क्या है, कोर के अंदर हमारी सिर्फ सर्विसेज आएंगी, मॉडल आएंगे, जो कोर फंक्शनैलिटी है वो सारी आएंगी। शेयर को अभी हम देखेंगे। तो अब इसके अंदर भी जो कंटेनर है एडमिन के अंदर, वहाँ पर मैं एडमिन का होम कंपोनेंट बनाऊंगा। तो यहाँ पर भी एक मेरा आ जाएगा होम कंपोनेंट, होम कंपोनेंट आ गया, जिसके अंदर मैं यहाँ क्या लिखूँगा, होम, और यहाँ पर टेक्स्ट आ जाएगा hello I am admin home component, ठीक है। और ये जो मेरा होम कंपोनेंट है इसको मैं अपने यहाँ पर इंपोर्ट कर लूँगा एडमिन राउटिंग के अंदर। ये ध्यान रहे जो आप होम कंपोनेंट इंपोर्ट कर रहे हो वो आप एडमिन वाला करना, ठीक है। तो ये मेरी राउटिंग बन गई। अब हम यहाँ पर अपने मॉड्यूल में एडमिन राउटिंग मॉड्यूल डाल लेंगे। एक सेकेंड, मैंने कहाँ बनाया admin routing module, okay sorry इसका नाम चेंज नहीं करा। और एडमिन राउटिंग मॉड्यूल मेरा यहाँ पर आ जाएगा, एडमिन राउटिंग मॉड्यूल, ठीक है। और जो कुछ भी मुझे अब इसके अंदर you know declare करना है, जैसे कि अगर मैं बात करूँ अपने कंपोनेंट की, होम कंपोनेंट की, तो ये अभी एरर दे रहा है कि ये कहीं पर भी डिक्लेयर नहीं हुआ। तो यहाँ पर मैं इसको डिक्लेयर करूँगा होम कंपोनेंट, एंड अगेन ये यूज़र वाला नहीं, मैं अपने एडमिन मॉड्यूल वाला होम कंपोनेंट डिक्लेयर करूँगा, तो ये एरर भी मेरा चला जाएगा। अब बात आती है, हमने अलग-अलग मॉड्यूल तो बना लिए, बट अब इनको यूज़ कैसे करना है, ठीक है, जो हमारी राउटिंग है उसको कैसे यूज़ करना है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर एक राउटिंग तो है एडमिन की, जिसके अंदर मैंने क्या बोला कि अगर होम पाथ होता है तो मेरा कंपोनेंट ये होना चाहिए। सिमिलरली एक राउटिंग मैंने यहाँ पर बना रखी है अपने यूज़र की, कि अगर मेरा पाथ ये है तो ये होना चाहिए, बट अभी तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा, खाली है देखो। और अगर मैं अब आपको नेटवर्क टैब के अंदर यहाँ पे दिखाऊं एक बार रीलोड करके, तो यहाँ पे आपका यूज़र और होम से रिलेटेड कुछ नहीं आ रहा होगा। अगर मैं यूज़र सर्च करूँ तो भी कुछ नहीं आएगा, एडमिन सर्च करूँ तो भी कुछ नहीं आएगा। लेट से आप यहाँ पर डायरेक्टली स्लैश होम लिखते हो, ठीक है, तो स्लैश होम लिखने के बाद भी कुछ नहीं हो रहा, क्योंकि ये जो आपकी अंदर वाली राइट राउटिंग है होम की, चाहे वो यूज़र राउटिंग की हो चाहे एडमिन राउटिंग की हो, अभी वो तो लोड हुई नहीं। हमारी जो मेन राउटिंग अभी चल रही है, हमारा जो मेन मॉड्यूल पूरा का पूरा बूटस्ट्रैप होता है वो कौन सा है, ऐप मॉड्यूल। हमारा कंपोनेंट हर बार कौन सा लोड हो रहा है, ऐप कंपोनेंट। तो यहाँ पर जो ऐप के अंदर हमारी राउटिंग है यहाँ पर हमें बताना पड़ेगा। यहाँ पर हम सिंपली क्या बताएंगे कि अगर मेरा जो पाथ है वो पाथ हुआ यूज़र, तो उस पर्टिकुलर केस में मैं अभी यहाँ कंपोनेंट लोड नहीं करूँगा, मैं यहाँ लोड करूँगा चिल्ड्रन। और ये जो लोड चिल्ड्रन है, लोड चिल्ड्रन, इस लोड चिल्ड्रन के अंदर मैं बताऊंगा कि कौन सा वाला मॉड्यूल मेरा लोड होना चाहिए। तो यहाँ पर आप बेसिकली एक एरो फंक्शन का यूज़ करते हो और इसके अंदर आपको लिखना होता है इंपोर्ट, एंड यहाँ पर आप इंपोर्ट करोगे अब अपने मॉड्यूल की फ़ाइल को, तो dot slash module slash user slash user module dot T S. तो जो यूज़र के मॉड्यूल वाली फ़ाइल थी उसको आपको इंपोर्ट करना है। ये बेसिकली एक प्रॉमिस रिजॉल्व करेगा। देन यहाँ पर आपको मॉड्यूल मिलेगा और आपको क्या रिटर्न करना है, जो भी मॉड्यूल है उसके अंदर से यूज़र मॉड्यूल। तो ये जो यूज़र मॉड्यूल है ये क्या है, जो आपकी user dot module dot T S वाली ये पूरी फाइल है, इसके अंदर ये जो क्लास है यूज़र मॉड्यूल, ये बेसिकली हम लोग यहाँ पर मेंशन करेंगे, ठीक है। तो ये जो यूज़र मॉड्यूल है ये क्या है, क्लास, राइट। सिमिलरली मैं यहाँ पर दूसरा पाथ बताऊँगा, वो दूसरा पाथ क्या होगा मेरा, वो दूसरा पाथ होगा मेरा एडमिन, एंड उस एडमिन पाथ के अंदर मैं अगेन यहाँ पर लोड करूँगा चिल्ड्रन को, एंड सिमिलरली मैं यहाँ पे इंपोर्ट करूँगा और जो मेरी इंपोर्ट स्टेटमेंट होगी उसके अंदर मैं लिखूँगा module slash admin slash admin module and then यहाँ पर dot then M M dot admin module, ठीक है। तो एक मैंने क्या बोला, अगर मेरा पाथ यूज़र होगा तो ये वाला पूरा का पूरा मॉड्यूल इंपोर्ट कर दो। तो इसका क्या मतलब है, वो यूज़र के आगे के पाथ ढूंढेगा कहाँ पर, यूज़र मॉड्यूल की राउटिंग में। तो जो मेरा यूज़र मॉड्यूल है इस यूज़र मॉड्यूल के अंदर भी मेरी राउटिंग होगी और जो मेरा एडमिन मॉड्यूल है, एडमिन मॉड्यूल, इसके अंदर भी इसकी राउटिंग होगी। यूज़र मॉड्यूल के अंदर मैं यहाँ राउटिंग मेंशन करना भूल गया, यूज़र राउटिंग मॉड्यूल, ठीक है। तो बेसिकली अब मान लो मैं यहाँ पर पाथ visit करता हूँ स्लैश यूज़र वाला, अभी मैं इसको देखो रीलोड होने तो क्लियर कर देता हूँ नेटवर्क टैब को। जैसे ही मैं यहाँ पर स्लैश यूज़र लिखूँगा, अच्छा सॉरी पूरा पाथ नहीं लिखा मैंने, स्लैश यूज़र स्लैश होम नाम का पाथ है, एक बार इसको क्लियर कर देता हूँ फिर से। एंड ये मैं जैसे ही visit करूँगा, एक मिनट कुछ गड़बड़ करी है मैंने, राउटर, सॉरी uh, मैंने मिस्टेक ज़रूर इनकी राउटिंग के अंदर करी है। ओके, फॉर चाइल्ड यूज़ करना था, यहाँ पर मैंने फॉर रूट कर दिया। जो मेरा यूज़र मॉड्यूल और एडमिन राउटिंग है, इन दोनों के अंदर यहाँ पर फॉर रूट नहीं आएगा, फॉर चाइल्ड आएगा, क्योंकि रूट तो सिर्फ एक ही हो सकता है, चाइल्ड मल्टीपल होंगे, राइट। तो ये दोनों मॉड्यूल्स जो हैं राउटिंग के चाइल्ड हैं। तो अब मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, नेटवर्क टैब में अगेन फिर से एक्सेस करता हूँ स्लैश यूज़र स्लैश होम। तो देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, hello I am user component. अब अगर आप यहाँ पर सर्च करके देखोगे फिल्टर में यूज़र, तो आपको देखो यहाँ पे होम कंपोनेंट भी लोड हो रहा है और आपका यूज़र का मॉड्यूल भी लोड हो रहा है, लेकिन ये दोनों चीज़ें पहले लोडेड नहीं होंगी। अगर आप मान लो डायरेक्टली सिर्फ वेबसाइट को एक्सेस करते हो तो उस पर्टिकुलर केस में यहाँ पर आपकी कोई भी फाइल अभी लोड नहीं हो रही, ठीक है, क्योंकि कुछ है ही नहीं इसके अंदर। जब आप यहाँ पर स्लैश लेट से यूज़र को एक्सेस करते हो तो उस केस में आपका यूज़र का मॉड्यूल भी देखो यहाँ पर आ गया और आपका जो यूज़र का कंपोनेंट था वो भी यहाँ पर आ गया। तो ये दोनों चीज़ें मेरी कब लोड हो रही हैं, यूज़र का कंपोनेंट और मेरा यूज़र का मॉड्यूल, जब मैं स्लैश यूज़र को visit कर रहा हूँ, है ना। और अगर मैं स्लैश एडमिन को यहाँ पे visit करूँगा, स्लैश एडमिन स्लैश होम, तो यहाँ पर मुझे hello I am admin home लिखा हुआ नज़र आ रहा है, राइट। और अब यहाँ पे बात आती है कि हम लोग गार्डिंग किस तरीके से कर सकते हैं। भाई मैं ऐसा चाहता हूँ अगर एडमिन होगा तो ही एडमिन पे जाए, अगर एडमिन नहीं है तो ना जा पाए। और ये शेयर को किस तरीके से यूज़ करना है, अभी ये दो चीज़ और देखनी है। तो अगर मैं यहाँ पे अपने कोर मॉड्यूल की बात करूँ तो कोर मॉड्यूल के अंदर लेट से हम एक नई सर्विस बनाते हैं, जिस सर्विस का हम नाम रखेंगे एपीआई सर्विस। और जो एपीआई सर्विस है हमारी एक्सपोर्ट क्लास एपीआई सर्विस, इस एपीआई सर्विस के अंदर मैं फ़िलहाल एक फ़ंक्शन बनाता हूँ लॉगिन नाम का, जिसके अंदर ना तो कोई ईमेल चाहिए ना पासवर्ड चाहिए, एक ऐसी फेक फेक फंक्शन है इस एडमिन नाम के, जिसके अंदर हम वैल्यू लेंगे, जिसकी वैल्यू भी बाय डिफ़ॉल्ट फॉल्स है। और सिंपली हम यहाँ से रिटर्न करेंगे एक नया ऑब्जर्वेबल, एंड उस ऑब्जर्वेबल के अंदर यहाँ ऑब्जर्वर मिलेगा। यहाँ से हम क्या करेंगे, observer dot next, let say const data is equal to, एक हम टोकन भेजेंगे जिस टोकन के अंदर कुछ होगा, और एक हम रोल भेजेंगे जिस रोल के अंदर वैल्यू क्या होगी, अगर एडमिन है तो रोल के अंदर वैल्यू होगी एडमिन, अदरवाइज वैल्यू होगी यूज़र। एंड ये चीज़ हम यहाँ पर पास कर देंगे। तो मैंने क्या बोला, एक फील्ड होगी टोकन नाम की, एक होगा रोल नाम का। रोल के अंदर क्या आएगा, अगर एडमिन है तो एडमिन, अदरवाइज यूज़र। ये दोनों चीज़ें जस्ट मैंने एक ऑब्जर्वेबल से पास कर दी। और ये जो एपीआई सर्विस है, of course this should be injectable. And जो हमारी एपीआई सर्विस है इसको अब मैं कहाँ डालूंगा, अपने कोर मॉड्यूल के प्रोवाइडर के अंदर। अब कोर मॉड्यूल के अंदर डालने का क्या फ़ायदा हुआ, ना ही ये मुझे अपने यूज़र मॉड्यूल में इंपोर्ट करने की कोर प्रोवाइडर में डालने की ज़रूरत है, क्योंकि जो मेरा कोर मॉड्यूल है वो मैंने यहाँ पर ऐप मॉड्यूल के अंदर यूज़ करा हुआ है। तो इसीलिए अगर मैं इसको अपने एडमिन मॉड्यूल में यूज़ करूँ या यूज़र मॉड्यूल में यूज़ करूँ, मुझे इनके प्रोवाइडर में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसको, क्योंकि ये कोर फंक्शनैलिटी है, ठीक है ना। ये हो गई मेरी एपीआई सर्विस। लेट से अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक गार्ड बनाएंगे। तो कोर के अंदर अगेन एक फ़ाइल आएगी जिसका क्या नाम होगा, गार्ड्स, और उसके अंदर हम एक गार्ड बनाएंगे जिसका क्या नाम होगा, एडमिन गार्ड, और एक फ़ाइल बनाएंगे हम लोग जिसका नाम होगा यूज़र गार्ड। यहाँ पर मैं एक क्लास बना लूँगा यूज़र गार्ड नाम की, और एडमिन गार्ड के अंदर क्लास आ जाएगी एडमिन गार्ड नाम की। तो ये मेरी क्लास क्या इम्प्लीमेंट करेगी, कैन एक्टिवेट चाइल्ड, ठीक है। क्या चाइल्ड एक्टिवेट हो सकता है, जैसे कैन एक्टिवेट होता है ऐसे ही होता है कैन एक्टिवेट चाइल्ड, और इसके अंदर कैन एक्टिवेट चाइल्ड नाम का हमें फंक्शन मिलेगा, जिसके अंदर से मैं ये जो भी रिटर्न इतना सारा लिखा है ये हटा के यहाँ पर फ़िलहाल एनी लिख देता हूँ, एंड यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ, इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। और कैन एक्टिवेट चाइल्ड के अंदर मैं सिंपली क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सिंपली लेट से ये चीज़ चेक करूँगा कि जो मेरी लोकल स्टोरेज है उसके अंदर टोकन है या नहीं। तो हम एक काम करते हैं ना, ये जो हमारी एडमिन, चलो ठीक है, जहाँ यूज़ करेंगे वहाँ से टोकन डाल लेंगे। तो const is logged in is equal to local storage dot get item auth. यहाँ पे हमने ऑथ की वैल्यू निकाली और इज़ लॉग्ड इन, हम यहाँ पे क्या चेक करेंगे, इफ़ जो भी बंदा लॉग्ड इन है उसके अंदर से जब हमने ऑथ की वैल्यू निकाली, उस ऑथ के अंदर से हम क्या चेक करेंगे, यूज़र लॉग्ड इन तो है लेकिन उसका जो टोकन है वो क्या है, है ना। और let say const token will be not token, role हम लोगों को निकालना है, तो role will be local storage dot get item role. हम लोग यहाँ पे रोल भी निकाल लेंगे। और अब हमें दोनों चीज़ें चेक करनी है, यूज़र ऑथेंटिक है या नहीं, या चलो अभी फ़िलहाल के लिए हम सिर्फ रोल का ही यूज़ करते हैं। फ़िलहाल तो बस हमें रोल देखना है, ऑथेंटिक का तो आपको पता ही है कि अगर लॉगिन पेज पे भेज देंगे अगर ऑथेंटिक नहीं है। तो फ़िलहाल हम सिर्फ रोल चेक करेंगे। अगर जो यूज़र का रोल है अगर उसकी वैल्यू यूज़र के बराबर है, क्योंकि ये यूज़र गार्ड है, तो उस केस में तो हम उसको जाने देंगे, अदरवाइज़ हम लोग क्या करेंगे, उसको नेविगेट करेंगे। तो एट द रेट इंजेक्टेबल मैं यहाँ लगा लेता हूँ। एंड अगेन ये यूज़र गार्ड हो चाहे एडमिन गार्ड हो, ये दोनों चीज़ें कहाँ जाएंगी मेरे कोर मॉड्यूल के अंदर। यूज़र गार्ड आ गया, एडमिन गार्ड आ जाएगा मेरा, ये आ गया मेरा यूज़र गार्ड।
एंड यहाँ पर मैं ये चेक करूँगा इसका जो रोल है वो यूज़र है तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं इसको नेविगेट करूँगा। अब क्योंकि मुझे नेविगेट करना है तो यहाँ पर मुझे कंस्ट्रक्टर चाहिए। Constructor private router of type router and let say मैं यहाँ पे this dot router dot navigate करूँगा राउटर से, सॉरी uh, यहाँ पर नहीं, यहाँ पर मैं नेविगेट करूँगा राउटर से कहाँ पर, एडमिन पर। अगर यूज़र नहीं है तो हम कहाँ जाएंगे, एडमिन पर ले जाएंगे उसको। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो कि ये तो मतलब आपकी you know properly website की फंक्शनैलिटी पे डिपेंड करता है। हो सकता है कि आप यहाँ पे दो चेक लगाओगे कि यूज़र लॉग्ड इन है या नहीं, पहला चेक ये, अगर लॉग्ड इन नहीं है तो उसको लॉगिन पेज पे भेजो, अगर लॉग्ड इन है फिर उसके अंदर तुम ये चेक लगाओगे कि वो यूज़र है या एडमिन है। फ़िलहाल मैंने जस्ट डायरेक्टली कर दिया ताकि मैं आपको जस्ट मेन कंसेप्ट सिखा सकूँ, राइट, प्रॉपरली नहीं, अभी हम जस्ट कंसेप्ट के ऊपर फोकस कर रहे हैं। सिमिलरली यही सारा कुछ हमारा एडमिन गार्ड के अंदर रहेगा, तो यहाँ से उठा के यहाँ तक का मैं पेस्ट कर देता हूँ एंड इसके अंदर मैं यहाँ पर एडमिन लिख दूँगा बस, और यहाँ पर यूज़र। तो यहाँ पे मैं क्या चेक करूँगा कि जो भी मेरा एडमिन गार्ड है, इम्प्लीमेंट can activate child, तो यहाँ पे मैं चेक करूँगा कि ये जो मेरा एडमिन गार्ड है, ये एडमिन गार्ड इंजेक्ट कर लेता हूँ। ये जो एडमिन गार्ड है, ये एडमिन गार्ड अगर एडमिन है रोल तो तो ठीक है, अदरवाइज़ मैं इसको नेविगेट कर दूंगा यूज़र पे, ठीक है। तो मेरा यूज़र गार्ड हो गया और मेरा एडमिन गार्ड हो गया और दोनों मैंने कोर के अंदर डाल दिए। अब जो मेरी राउटिंग है मेन, जहाँ पर मैंने ये मॉड्यूल लिखा था लोड चिल्ड्रन, यहीं पर मैं कैन एक्टिवेट लगा दूंगा, कैन एक्टिवेट चाइल्ड, क्या ये चाइल्ड मेरा एक्टिवेट हो सकता है या नहीं। एंड सिमिलरली यही कैन एक्टिवेट चाइल्ड मेरा इधर आ जाएगा, can activate child. And user के अंदर मैं यहाँ डाल दूंगा यूज़र गार्ड एंड एडमिन के अंदर मैं डाल दूंगा एडमिन गार्ड, जिसके हिसाब से चेक करेंगे कि आ सकता है या नहीं आ सकता, राइट। और एक काम और करता हूँ मैं अभी, हम एक कंपोनेंट और बना लेते हैं अब लॉगिन नाम का। तो अब जो लॉगिन वाली चीज़ है वो मेरी कहाँ आएगी, वो किसी भी मॉड्यूल में नहीं आएगी, वो कहाँ आएगी, मेरे रूट कंपोनेंट या कंटेनर के अंदर। तो ऑफकोर्स कंटेनर के अंदर वो आएगी। तो रूट के अंदर मैंने एक फ़ाइल बना दी अब लॉगिन कंपोनेंट नाम की, ng component app login login, और ये जो लॉगिन कंपोनेंट है ये मेरा कहाँ डिक्लेयर होगा, ऐप मॉड्यूल के अंदर। तो यहाँ पर मैंने इसको डिक्लेयर कर दिया एंड लेट से फ़िलहाल मैं यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा नहीं बनाने वाला, जस्ट एक डिव बनाऊँगा जिसके ऊपर मैं एफ एक्स लेआउट अलाइन दे दूँगा सेंटर सेंटर, एंड जस्ट मैं इसके अंदर डायरेक्टली एक बटन बना रहा हूँ जिसके अंदर नाम होगा लॉगिन। एंड लेट से इसके क्लिक पे मैं लॉगिन कॉल करूँगा, लॉगिन ये यहाँ पर आ गया। एंड इसके ऊपर मैं मैट रेज्ड बटन लगाना चाहता हूँ, मैट रेज्ड बटन, एंड इसके ऊपर कुछ कलर सेट कर देता हूँ, लेट से प्राइमरी। ये आ गया मेरा बटन और इसके ऊपर मैं कॉल कर रहा हूँ लॉगिन। अब यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा अपनी एपीआई सर्विस का, एपीआई सर्विस जो हमने बनाई थी। अब देखो ये इसको मुझे ऐप मॉड्यूल के प्रोवाइडर में नहीं डालना पड़ा क्योंकि ये मेरे कोर मॉड्यूल में ऑलरेडी है। अब यहाँ पर मैं इसका डायरेक्टली यूज़ कर सकता हूँ API service dot login. Let से फ़िलहाल के लिए वो एडमिन नहीं है और यहाँ पर जो कुछ भी मुझे डेटा मिलेगा लॉगिन करने के बाद वहाँ पर टोकन होगा एंड रोल होगा। फ़िलहाल हम लोग सिर्फ लोकल स्टोरेज के अंदर रोल पे ये डेटा के अंदर से रोल सेट कर देते हैं, ठीक है। फ़िलहाल हम लोग यहाँ पर टोकन सेट ही नहीं कर रहे और सिर्फ रोल सेट कर रहे हैं डेटा के अंदर से। और यहाँ पर ये जो डेटा है इसका जो टाइप है, एक मिनट इसको मैं ऐसे कर देता हूँ फ़िलहाल। यहाँ पर डेटा को डेटा एज एनी, ताकि एरर चला जाए कि रोल एग्जिस्ट नहीं करता डेटा के अंदर, ठीक है। तो ये मेरा लॉगिन आ गया जो मैंने फंक्शन कॉल करा है। और लॉगिन करने पे मैं रोल तो सेट कर ही रहा हूँ एंड लेट से अभी क्योंकि वो रोल एडमिन नहीं है, मैं यहाँ पे नेविगेट भी करूँगा यूज़र को साथ साथ, private router router this dot router dot navigate, and मैं उसको नेविगेट कहाँ करूँगा, यूज़र पे, क्योंकि अभी जो भी मेरा पाथ है वो बेसिकली यूज़र के लिए, user slash home. Let's see, so let's say मैं अपने होम पेज पे आ रहा हूँ and sorry not home, login page पे या एक काम करता हूँ ना, मैंने शायद यहाँ पर राउटिंग में डाला नहीं है। हम्म, एक और राउट में बनाऊँगा पाथ। अब ये पाथ मैं टॉप पे लिख देता हूँ इन दोनों पाथ से पहले। ये कौन सा पाथ होगा मेरा, लॉगिन का पाथ लॉगिन, और ये पाथ मैं छोड़ देता हूँ बल्कि खाली। अगर खाली पाथ है तो उस केस में मैं बाय डिफ़ॉल्ट लॉगिन कंपोनेंट को ओपन करूँगा।
Now let's see, तो देखो यहाँ पे लॉगिन बटन आ रहा है जिसके ऊपर क्लिक करते ही मेरा होम कंपोनेंट यूज़र का आ गया। बट लेट से यहाँ पे यूज़र की जगह मैं एडमिन को एक्सेस करने की कोशिश करता तो ये देखो मुझे स्लैश यूज़र पे ऑटोमेटिकली ले आया। और ये क्यों हुआ, क्योंकि जब वो एडमिन गार्ड पे गया उसने इसका रोल चेक करा, रोल क्या निकल के आया, यूज़र। अब क्योंकि एक यूज़र है तो इसलिए उसने नेविगेट कर दिया, यूज़र स्लैश होम कर देता हूँ इसको। और सिमिलरली जो हमारा यूज़र वाला गार्ड है, यूज़र गार्ड, इसके अंदर भी मैं एडमिन स्लैश होम कर देता हूँ। Now let's see, तो मान लो मैं अपने बाय डिफ़ॉल्ट लॉगिन पेज पे हूँ, मैं यहाँ से स्लैश यूज़र स्लैश होम पर आ गया और अब मैं यूज़र की जगह एक्सेस करता हूँ यहाँ पर एडमिन को, तो ये ऑटोमेटिकली मुझे वापस यूज़र के ऊपर ले आया। परफेक्ट। और अगर मैं यहाँ पर इसको चेंज कर देता, ये जो मेरा गेट आइटम जो मेरा लॉगिन कंपोनेंट है, लेट से मैं यहाँ लॉगिन करते हुए ट्रू पास करता, अब इस केस में देखते हैं क्या होता है। मैंने लॉगिन पे क्लिक करा, अब क्या आ रहा है, hello I am admin home component. तो कुल मिला के यहाँ पर हमने एडमिन लॉगिन दोनों चीज़ों को देख लिया और जस्ट हमने एक तरीके का you know एक प्रोटोटाइप बनाने की कोशिश करी ताकि हम समझ सकें कि किस तरीके से हमारा कोर मॉड्यूल और अलग-अलग तरह के मॉड्यूल के साथ फंक्शनैलिटी I should से काम करती है। तो वो चीज़ हमने यहाँ पर देखने की कोशिश करी। और उसके अलावा यहाँ पर और क्या रहता है, हमारा एक शेयर मॉड्यूल और रह गया। तो शेयर मॉड्यूल के अंदर हम क्या कर सकते हैं, शेयर डॉट मॉड्यूल, तो यहाँ पर भी मैं N G N G module बनाऊँगा जिसके अंदर मेरा इंपोर्ट होगा, एक्सपोर्ट होगा, डिक्लेरेशन होगा। तो इसके अंदर बेसिकली आप क्या करोगे, एक तो एक्सपोर्ट कर दोगे क्लास शेयर मॉड्यूल नाम की, ये हमारा मॉड्यूल बन गया। अब शेयर के अंदर बस हमारी एक चीज़ होगी जिसका नाम क्या होगा, कंपोनेंट्स। तो जो भी ऐसे कंपोनेंट है ना जो मेरे शेयर होने हैं बाकी के अंदर, जैसे मान लो यूज़र है, एडमिन है, इन दोनों के अंदर मैं यूज़ करना चाहता हूँ। जैसे मान लो एक हेडर हो गया, अगर मैं एक कंपोनेंट बनाऊँ यहाँ पर हेडर नाम का, करके देख लेते हैं। मान लो कंपोनेंट्स के अंदर मैं यहाँ पर एक फ़ाइल बनाता हूँ हेडर नाम की, हेडर डॉट कंपोनेंट हेडर, और इस हेडर को मैं कहाँ मेंशन करूँगा, अब अपने शेयर मॉड्यूल के अंदर यहाँ पे मैं इसको डिक्लेयर करूँगा। अब इसका फ़ायदा क्या होगा शेयर मॉड्यूल का कि ये चीज़ मुझे ना बार बार नहीं करनी पड़ेगी। मतलब जो आ, मेरा शेयर मॉड्यूल है इसको अंदर अगर मैंने एक हेडर बनाया उसको मैं रीयूज़ कर सकता हूँ। लेट से फ़िलहाल यहाँ भी बस मैं एक एच एच वन ही लिख रहा हूँ, hello I am I am a header.
I am a header. तो ये सिर्फ उसी केस में यूज़ होना है जब you know कोई ऐसा कंपोनेंट हो जो आपका शेयर होना है, एडमिन में भी, आपका यूज़र में भी, या कोई और ऐसे मॉड्यूल हैं दो जिनके बीच में शेयर होना है। तो यहाँ पर जो हेडर कंपोनेंट है, लेट से एच वन भी लगा दिया, एक मैंने बटन भी लगा दिया, हाँ बटन का नाम है लॉगिन, ऐसे कुछ भी लिख दिया मैंने, और उसके ऊपर मैं मैट रेज्ड बटन लगा रहा हूँ। और अब यहाँ पर देखो आप मैट रेज्ड बटन को यूज़ कर रहे हो तो आपका यहाँ पर क्या है कि जैसे अगर मैं बात करूँ अपने यूज़र मॉड्यूल की, ठीक है, यूज़र मॉड्यूल के अंदर भी अगर आप कुछ यूज़ करना चाहते हो ऐसा जो कि मटेरियल से रिलेटेड है, तो या तो आपको अपने शेयर मॉड्यूल के अंदर कोर मॉड्यूल को डालो आप, ठीक है, क्योंकि जो आपका कोर मॉड्यूल है इस कोर मॉड्यूल के अंदर आपने सारी चीज़ें ये वाली यूज़ कर रखी है, मटेरियल मॉड्यूल वगैरह डाल रखा है। और बट इसको हम क्यों नहीं डालेंगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी अपने ऐप मॉड्यूल में डाल रखा है। तो इस केस में जैसे कि मैं यहाँ पर शेयर मॉड्यूल के अंदर कुल मिला के यूज़ कर रहा हूँ मटेरियल की चीज़ों को, तो मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा किसको, मटेरियल मॉड्यूल को, और एक्सपोर्ट भी कर दूँगा इसको ऑफकोर्स, तभी मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। देखो अब यहाँ से एरर चला गया। ऐसा मत सोचना कि कोर मॉड्यूल आपने उठा के क्योंकि ऐप मॉड्यूल के अंदर डाल रखा है, इसका मतलब अब आपको ये मटेरियल मॉड्यूल भी अगर यूज़ करना है तो वो आपको नहीं डालना पड़ेगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये मॉड्यूल अलग है शेयर, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हो मटेरियल को तो आपको डालना ही पड़ेगा। बस हाँ, कोर मॉड्यूल के अंदर इसको डालने का क्या फ़ायदा हुआ मटेरियल को, कि जो बाहर वाले कंपोनेंट हैं वहाँ पर आप यूज़ करना चाह रहे हो तो आपको ऐप मॉड्यूल में जाके दोबारा नहीं डालना पड़ा। और यहाँ पर हम कोर मॉड्यूल दोबारा ना डाल के शेयर मॉड्यूल के अंदर डायरेक्टली मटेरियल मॉड्यूल डालेंगे, ठीक है। I hope आपको समझ आ रहा हो। आई I know थोड़ा थोड़ा कंफ्यूजिंग लग रहा होगा, मैंने जानबूझ के इसलिए यहाँ पर ये बटन लगाया था ताकि ये वाली चीज़ भी आपको समझा दूँ। सो ये मेरा हेडर है जो कि तैयार हो गया। अब मान लो इस कंपोनेंट को मुझे यूज़ करना है, तो ये कौन से मॉड्यूल में है, मेरे शेयर मॉड्यूल में है। तो मान लो जो मेरा यूज़र है, यूज़र के अंदर जो मेरा मॉड्यूल है, इसके अंदर मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इंपोर्ट करना पड़ेगा शेयर मॉड्यूल को। और जब मैं शेयर मॉड्यूल को इंपोर्ट करूँगा तब मैं अपने कंपोनेंट के अंदर, जैसे ये मेरा होम कंपोनेंट है, यहाँ पर मान लो मुझे वो हेडर यूज़ करना है तो मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ। मैट क्या नाम रखा है मैंने उसका, सॉरी ऐप हेडर। तो अब अगर मैं ऐप हेडर को यूज़ करूँगा तो ऐप हेडर को यूज़ करने के लिए ना मुझे वो यहाँ इंपोर्ट करना पड़ा और यहाँ पर भी मुझे डालना नहीं पड़ा, क्योंकि यहाँ पर मैंने अपने मॉड्यूल के अंदर क्या डाल दिया, शेयर मॉड्यूल। तो अब अगर आप यहाँ पर देखोगे मेरे कोड के अंदर, लेट से मैं visit करता हूँ स्लैश यूज़र स्लैश होम। अच्छा वो अभी एडमिन पे ला रहा है, ठीक है। एक काम करता हूँ, लॉगिन पे जाता हूँ फिर से एंड लॉगिन कंपोनेंट से ट्रू हटा देता हूँ ताकि मैं एज अ यूज़र लॉगिन कर सकूँ। लॉगिन, ये आ गया मैं एज अ यूज़र। तो अब देखो यहाँ पर I am header आ रहा है, उसके नीचे वो बटन आ रहा है और उसके नीचे फिर हमारा टेक्स्ट आ रहा है। तो शेयर मॉड्यूल का काम क्या हुआ, शेयर वाली फंक्शनैलिटी को बनाना। अब एक बार फिर से लास्ट टाइम, एक बार फिर से एक बार रिकैप कर लेते हैं जो भी अब तक हमने पढ़ा इसमें, सारा कुछ हो गया वैसे। तो हमारा एक मेन मॉड्यूल है ऐप वाला, जो हमारा ऐप मॉड्यूल है उसके अंदर उसके कंपोनेंट, कंटेनर और उसकी मॉड्यूल की फ़ाइल, राउटिंग फ़ाइल, ये सारी चीज़ें हैं, करेक्ट। इसी तरीके से एक हमने मॉड्यूल बना लिया है अलग अलग। अब अपने एडमिन का मॉड्यूल अलग, यूज़र का मॉड्यूल अलग। ये वो मॉड्यूल्स हैं जो मुझे लेज़ी लोड करने हैं, यानी कि वो सारे कंपोनेंट जो मुझे तभी शो करने हैं जब उस पाथ को visit करा जाए, अदरवाइज़ मुझे नहीं करने हैं। और लेट से कि जो आ, मेरा शेयर मॉड्यूल है, कोर मॉड्यूल है, ये दो ऐसे मॉड्यूल हैं जो Lazy loading के टाइम हर बार बनने हैं, ठीक है। डजेंट मैटर कि एडमिन यूज़र बने ना बने, लेकिन ये दोनों तो बनने ही बनने हैं। तो शेयर के अंदर हम लोग क्या रखेंगे, वो सारे कंपोनेंट्स रखेंगे जो शेयर होने हैं। तो शेयर मॉड्यूल के अंदर क्योंकि मैं मटेरियल को यूज़ कर रहा हूँ इसलिए मुझे मटेरियल मॉड्यूल यहाँ डालना पड़ेगा, और जो भी कंपोनेंट मैं शेयर मॉड्यूल के अंदर यहाँ पर डाल रहा हूँ उसको मैं यहाँ पर डिक्लेयर करूँगा। अब इसका क्या फ़ायदा हुआ शेयर मॉड्यूल का, हमारे जो अलग अलग मॉड्यूल थे, जैसे यूज़र मॉड्यूल है, अब यूज़र मॉड्यूल के अंदर उसके खुद के कंपोनेंट, कंटेनर, राउटिंग मॉड्यूल सारी चीज़ें आई। लेकिन यहाँ पर अगर मैं शेयर मॉड्यूल को इंपोर्ट कर दूँ तो शेयर मॉड्यूल के जो कंपोनेंट थे, टैग्स थे, वो मैं यहाँ पे इजीली यूज़ कर सकता हूँ, जैसे कि ऐप हेडर मैंने यूज़ करा है, है ना। एक तो ये चीज़ हो गई शेयर मॉड्यूल की। दूसरी चीज़ यहाँ पर यूज़र की अपनी खुद की राउटिंग है, और ये राउटिंग किस लिए है, router router module for child, ये चाइल्ड राउटिंग है, अंदर वाली राउटिंग। इसका मेन बेस क्या है, स्लैश यूज़र, उसके आगे के राउट्स हैं स्लैश यूज़र स्लैश होम। फिर यहाँ पर अब जो मेरा यूज़र वाला मॉड्यूल है ये हो गया। फिर इसी तरीके से मेरा एडमिन मॉड्यूल है, बस यहाँ पर बीच में कोर मॉड्यूल है जिसके अंदर हम सारे अपने गार्ड रखेंगे, मॉडल रखेंगे, सर्विसेज रखेंगे। तो जो भी चीज़ें मैं अपने कोर मॉड्यूल के अंदर बना रहा हूँ वो मुझे कहीं और प्रोवाइडर में या कहीं पे भी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो मेरा एक कोर मॉड्यूल है इसके प्रोवाइडर में मैं ऑलरेडी लिख चुका हूँ और ये सारी चीज़ें मैं ऐप मॉड्यूल में ऑलरेडी कोर मॉड्यूल डाल के डिक्लेयर कर चुका हूँ। तो इसलिए जो मेरा कोर मॉड्यूल है इसकी वजह से मुझे आ, कोई भी सर्विस हो गई, गार्ड हो गया, ये सब मुझे इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा अपने अलग अलग मॉड्यूल्स के अंदर। एग्जाम्पल, अगर मेरा यूज़र मॉड्यूल है, शेयर मॉड्यूल है, इनके अंदर यहाँ पर मुझे नहीं डालना पड़ रहा प्रोवाइडर के अंदर जो भी गार्ड या सर्विस में कुछ भी यूज़ करता हूँ। तो ये था हमारा टोटल पूरा का पूरा Lazy loading के साथ angular.